नमस्ते ऑल द स्टूडेंट्स. आज के इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम जिस पोएम को कवर करेंगे उसका नाम है Do Something Brother. Do Something Brother. जो पोएट हैं गोपाल कृष्ण अडिगा, वो हम सबको कह रहे हैं कुछ तो करो, डू समथिंग। मैं पहले ही बता देती हूँ, ये पूरी पोएम एक सटायर है। इसके अंदर कवि जो हमें करने को कह रहे हैं, एक्चुअली वो हम लोगों को व्यंग्यात्मक रूप से सटायरिकली नहीं करने को कह रहे हैं, लेकिन स्टोरी इस पोएम को पढ़ने के बाद हमें पता चलेगा कि वो किस बारे में बात कर रहे हैं। Let's start without any further delay. Do Something Brother इसका टाइटल है। बहुत टाइटल ऐसा है कि हमें कवि कह रहे हैं उठो और कुछ तो करो, ऐसा कुछ हमें लग रहा है कि कवि हमसे इस पोएम ये कहना चाहते हैं। तो देखते हैं कवि एक्चुअली हमसे क्या कहना चाहते हैं और क्या नहीं। The poem, this poem satires people's tendency. हमारी आदतों, हमारी जो हरकत है, हमारी, हम जो डेली में कर रहे हैं, this people, this poem satires people's tendency to prove themselves by compulsively carrying out actions without trying to be seen with nature or considering uh, consequences of their actions. यहाँ पे जो हम लोग हैं, पीपल हैं, उनकी टेंडेंसी को बताया गया है कि हमारी टेंडेंसी क्या रहती है हमेशा अपने आप को प्योर और साबित करने की कि हाँ हम हैं, कहीं ना कहीं हर पॉइंट पे अपने आप को प्रूफ करने की, जो हमारी एक ऐसी अनिवार्य रूप से बन चुकी है, वो एक हमें हमेशा करना है और हम उसमें नेचर को बिल्कुल भी मतलब, अ, अ, फॉरगेट कर रहे हैं, भूलते जा रहे हैं, देख भी नहीं रहे हैं नेचर को, और उसके जो, अ, कॉन्सिक्वेंसेज है, रिजल्ट क्या है आज, उनको ना एक्शन को किसी को भी हम सबको अनदेखा करके सिर्फ और सिर्फ अपने आप को साबित करने में लगे हुए हैं। पोएट हमसे इस पोएम के अंदर ये बात कर रहे हैं। Okay, for example in the first stanza the poet writes, अब फर्स्ट स्टेंजा के अंदर पोएट लिखते हैं पुल आउट, खींच लो, दिस लीफ, एक कोई पत्ता है उसको कह रहा है पोएट इसे, अ, खींच लो, निप दिस लिटिल लीफ, और इस, अ, जो लीफ है उसको एकदम छोटी सी जो ये पत्ती है उससे भी काट डालो, मतलब बैठे मत रहो, कुछ तो करो, डू समथिंग ब्रदर। हमें इसके जो टाइटल से ही पता चल रहा है पोएट हमें कह रहा है कि, अ, इस छोटे से पत्ते को क्यों छोड़ रहे हो, इसे भी खींच डालो, इसको भी काट दो। क्रश दैट फ्लावर, इस फ्लावर को तो तुम कुचल ही डालो, मतलब पूरी तरह से रौंद डालो इस फ्लावर को। In the second stanza he writes earth, water and the skies, मतलब अर्थ, वाटर, स्काईज, ये जो तीन चीज़ें हैं They all are your geese with golden eggs जो एक कलहंस नहीं होता क्या? जो मतलब हंस होता है, जो गोल्डन एग्स देता था, एक स्टोरी आती थी पहले एक हैन के बारे में। वैसा ही एक हंस है जो सुनहरे अंडे, ये एकदम अर्थ वाटर ये जो हमारे नेचुरल रिसोर्सेज हैं या फिर नेचुरल थिंग्स हैं, ये सब क्या है? एक सोने के अंडे जैसे हैं, किसके? हंस के। लेकिन गॉस देम आउट लेकिन ये जब मतलब इन्हें बाहर निकाल दो, निकालो इन अंडों को। स्लैश देम और इन्हें तोड़ डालो, मरोड़ डालो, जो करना है कर डालो, लेकिन इन्हें मत पूरी तरह से बर्बाद कर दो। Okay the poet refers to the fable of the goose एक फैबल है, माने कहानी हंस की कहानी बताते हैं, जो हमेशा रोज़ एक गोल्डन एग देता है, लेकिन क्या होता है, वो मार दिया जाता है ताकि उसके जो अंदर जो गोल्डन एग्स है, वो एक साथ ही एक्सट्रैक्ट कर लिए जाएँ, निकाल लिए जाएँ at once rather than one per day. कि कहीं एक एक दिन करके नहीं, एक साथ ही उसे निकाल लिया जाता है। ये लालच है, लेकिन वो क्या होता है, फिर उसे ख़त्म करने के बाद वो फिर कोई अंडे नहीं देता है, ना उसे मिलते हैं अंदर कोई गोल्डन एग्स एक साथ निकालने के ऊपर। उस वो हंस भी मारा जाता है और रोज़ जो एक एक धीरे धीरे करके हमारे पास अंडा आ रहा था वो भी खत्म हो जाता है। तो पोएट इस कहानी से मैं ये भी बताना चाहते हैं कि देख लीजिए आपकी जो लाल लालचपन है उसकी वजह से अब हंस भी गया और गोल्डन एग्स भी गए। वैसे ही आप अर्थ वाटर स्काईज का इतना बुरी तरह से उपयोग कर रहे हैं without understand about the sustainable development. आगे के लोगों के लिए सोचा नहीं आपने कुछ, सिर्फ और सिर्फ आप उन रिसोर्सेज को एक्सट्रैक्ट किए जा रहे हैं अर्थ के अंडर से, तो बहुत बुरा होने वाला है। वो एक दिन ये गोल्डन एग्स भी ख़त्म हो जाएँगे और एक दिन जो ये अर्थ हमें जो नेचर है, मदर नेचर जो हमें ये एग्स दे रही है वो डिनोट कर रही है, मतलब मदर एग एग्स को जो मदर नेचर मदर है उसको हम गोल्डन गूज से कंपेयर कर सकते हैं, वो दे रही हैं वो भी ख़त्म हो जाएगी। The poet criticises, अब पोएट जो है आलोचना कर रहा है, क्रिटिसाइज कर रहा है मेंस डिस्ट्रक्टिव डिजायर, कि मेंस की आज की टेंडेंसी हो गई है कि उसे बस डिस्ट्रक्टिव डिजायर, अपनी महत्वाकांक्षाएँ बढ़ रही है टू डिस्ट्रॉय, और उसकी क्या डिजायर है, उसकी क्या इच्छा है, टू डिस्ट्रॉय कर देना, हर चीज़ को खत्म कर देना, बॉन्टी ऑफ नेचर, नेचर को खत्म कर देना, to prove himself and his कि जो आज का इंसान है वो बस अपनी ताकत को दिखाने में आ, मतलब लगा हुआ है, वो विदाउट कोई भी उसके अंदर ये सोच नहीं है, बस जो नेचर ने हमें इनाम दिया है उसको बर्बाद करने में लगा है। जो ये इनाम मिला है हमें नेचर से उसे बर्बाद करना है बस, और डिस्ट्रक्टिव नेचर मैन का जो है हो गया है। ओके, नेक्स्ट स्टेंजा में चलते हैं। The poet writes satirically about people's desire. अब पोएट जो है व्यंग्यात्मक रूप से पीपल्स के जो डिज़ायर है उनके बारे में लिखते हैं टू गो फॉरवर्ड, आगे बढ़ने की इच्छा। When they encounter something, और वो नहीं देखते उस, उनके सामने कुछ भी आ रहा है उस, उसको सबको ख़त्म कर रहे हैं, बस आगे बढ़ने की होड़ लगी हुई है कि हमें कैसे आगे जाना है। उनके रास्ते में जो भी ऑब्स्टिकल्स आएंगे वो उसे स्लैश बर्न कर देंगे, इनकाउंटर कर देंगे उनका और ख़त्म कर देंगे। Something what, something that waylays them और कंफ्यूज, जो भी उन्हें बीच में कंफ्यूज करेगा या उनके बीच के कांटा बनेगा उस कांटे को जड़ से उखाड़ कर फेंक देंगे। ये हमारी मेंस की डिज़ायर टेंडेंसी बन चुकी है to be, uh, become superior, superior और सुपीरियर। बस यही बात है, अपनी टेंडेंसी को प्रूफ करना, हम ही अपने आप को साबित करने की जो लालसा है ना आज इंसान की, वो मदर नेचर पे हार्श अटैक कर रही है। Them such as winter mist, जैसे कि कोहरा आता है कुछ, तो जो विंटर के अंदर हम फॉग देखते हैं, सर्दियों के अंदर वॉल्स ऑफ फॉग, कोहरे की दीवारें बन जाती है, लेकिन वो क्या है, हम उससे डरते नहीं हैं कि यहाँ पे एक एग्जाम्पल हम और ले सकते हैं, because literature होता है अपनी कल्पना के ऊपर, हम जैसे जिस मीनिंग जिस चीज़ का जैसे निकालना चाहते हैं वो हम निकाल सकते हैं, ये हमें पूरी आज़ादी होती है। तो हम यहाँ ये भी कह सकते हैं कि हमारे सामने जब भी, भी कोई विंटर के अंदर कोहरा वगैरह आता है, लेकिन फिर भी हम कार लेकर निकल पड़ते हैं अपनी डेस्टिनेशन की ओर, हम रुकते नहीं हैं क्योंकि हमें जाना होता है। उसी तरह ये भी हम चिंता नहीं करते हैं कि अगर कहीं उसके अंदर हमारा एक्सीडेंट हो गया तो क्या होगा, लेकिन नहीं, हम फिर भी परवाह नहीं करते, हम फिर भी कोहरे के अंदर, धुंध के अंदर गाड़ी चलाते हैं, तो हमें डर नहीं है अब किसी बात का। वैसे ही मदर नेचर जो हमें रिसोर्सेज दे रही है, हम उसे बर्बाद करने में लगे हुए हैं। हम ये नहीं सोच रहे हैं कि कहीं हमारे साथ, अ, कुछ गड़बड़ हो गई, कुछ ख़राब हो गया तो हमारा एक्सीडेंट भी हो सकता है, या फिर एक्सीडेंटली हमारे पास अगर अचानक से सब कुछ खत्म हो गया तो हम अपनी लाइफ को आगे तक सस्टेन कैसे करेंगे। हम नहीं सोचते, विदाउट, अ, हम कुछ किसी भी तरह का कॉन्सिक्वेंसेस रिजल्ट के बारे में सोचे बिना बस हार्श किए जा रहे हैं नेचर को। ये पोएट यहाँ पे बता रहे हैं। लेकिन पोएट कह रहे हैं नहीं, रुको मत, तुम्हें सब कुछ बर्बाद करना है। सटायरिकली है, मैंने पहले ही कहा था, सटायरिकली व्यंग्यात्मक रूप से पोएट कह रहा है, क्योंकि अगर पोएट नॉर्मली ये बात कहता है कि आपको मदर नेचर की रक्षा करनी है, प्रोटेक्ट करना है, रिसोर्सेज को बचाना है एक्सट्रैक्टेड होने से, तो हम उनकी बात थोड़ी सुनेंगे, हम तो और करेंगे। इसीलिए यहाँ पे थोड़ा अपना ध्यान आकर्षित करने की तरफ, अपनी बात की तरफ पोएट गोपाल कृष्ण अडिगा सटायरिकली हम सबको ये बात कह रहे हैं कि जितनी मन चाहे उतना तुम उखाड़ लो पत्तियों को, कुचल डालो फूलों को, ये कह रहे हैं। Okay, In this situation, the poet writes, no, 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 this won't do. You are a simple man. मतलब हम तो साधारण आदमी हैं and that's your strength. हमारी स्ट्रेंथ क्या है? बस आगे बढ़ने की, कि नहीं नहीं हम तो साधारण आदमी हैं, हमारी तो ये स्ट्रेंथ है। यहाँ सिर्फ सटायर हमें शो हो रहा है।
बार बार यहाँ पर पोएट एक ही बात कह रहा है कि सटायर कर रहा है people desire to go forward no matter what without reflection ये मत देखो तो रिफ्लेक्शन क्या है पीछे, बस आगे बढ़ते चलो, रुकना नहीं है, तुम्हारी तो स्ट्रेंथ है आगे बढ़ना। तुम रुको मत हो, तुम तो सिंपल मैन हो, रुको मत, आगे बढ़ो। Acting compulsively and destroying the world around them to prove their own strength बस अपने आप को प्रूव करते चलो। रुको मत कहीं पे। ये यही तो तुम्हारी स्ट्रेंथ है। हर चीज़ को डिस्ट्रॉय कर दो, हर चीज़ को अनिवार्य रूप से तुम्हें डिस्ट्रॉय करना है। बिल्कुल कंपलसरी है डिस्ट्रॉय करना, रुकना मत। किसी भी चीज़ के बारे में सोचना मत तुम okay at the end of the poem poem के एंड में the poet suggest that man's tendency to prove himself अपने आप को प्रूव करने की बार बार ये लाइन आई है कि अपने आप को प्रूव करने की टेंडेंसी जो है मैन की, जो डिस्ट्रक्शन जो आज ये डिस्ट्रक्शन हो रहा है हमारे पास, इतने सारे हम देख पा रहे हैं कि डिस्ट्रक्शन हर चीज़ का ही डिस्ट्रक्शन हो रहा है हर क्षेत्र के अंदर एज ही राइट्स और वो लिखते हैं ब्रेक डाउन द एटम मतलब हम जैसे कि आज बड़े बड़े डिस्ट्रक्शंस मैन के द्वारा ही हो रहे हैं, क्योंकि मैन ही बना रहा है अलग अलग एटम बम्स वगैरह तो ये सब मैन ने प्रूव किया अपने आप को। देखो, मैंने तो एटम के एटम से एक बहुत न्यूक्लियर डिजास्टर किया है न्यूक्लियर बम बना दिया है तो ये उसमें अपने आप को अपनी तारीफ़ सुनने की बात है। ऐसा नहीं कि तुम नेचर के साथ कितना हार्श कर रहे हो ये सब करके। और लेकिन नहीं पोएट तो कहता है, बिल्कुल रुकना मत तुम, नो नो, तुम तो सिंपल मैन और यही तुम्हारी स्ट्रेंथ है कि तुम्हें डिस्ट्रक्शन करना है हर चीज़ का, हर चीज़ को तुमको तोड़ देना है। Break down everything reach for them ultimate world within मतलब वर्ल्ड जहाँ तक नहीं पहुँच पाया, तुम्हें पहुँचना है और हर चीज़ को खत्म कर देना है। Find God's own arrow and aim straight at the heart of God's own embryo blood यहाँ पे भ्रूण है कि गॉड की जो कि जो ईश्वर है break down the atom reach for the ultimate world कि ब्रेक डाउन कर दो एटम को तोड़ दो और reach for the ultimate world और उस दुनिया में पहुंचो। फाइंड गॉड्स ऑन एरो और गॉड का जो है तीर खोजो and aim straight at the heart और सीधे दिल पे लगा दो। ठीक है? Of God's own embryo world और जो गॉड बना रहे हैं उस भ्रूण को उसके सीधे दिल पे लगा दो वर्ल्ड के। This is a reference to people's discovery of atomic weapons और यही तो दिस इज़ द रेफरेंस है कि पीपल्स डिस्कवरी आज लोगों ने खोज ली अलग अलग एटॉमिक वेपन्स हथियारों को एंड द थ्रेट और एक दूसरे को धमकी दे रहे हैं that humans now pose to their own world कि अब वो अपना जो है वर्ल्ड पर कि अपनी ही दुनिया का जो इंसान है वो अपने आप को साबित करने पे लगा हुआ है, अपने ही लोगों को धमकी दे रहा है। हाँ हाँ दो, यही तो तुम्हारा काम है। बार बार इसी बात को जो पोएट पूरी पोएम के अंदर सटायरिकली हमें समझा रहे हैं। Humans have become so intent on proving their power that they now might destroy themselves कि यहाँ पे तो हँसी भी आ जाती है कि जो ह्यूमन है वो लगा हुआ है कि कैसे देखो हम खुद को ही ख़त्म करने में लगे हुए हैं और कैसे अपने आप को, अपनी पावर को प्रूफ कर रहे हैं कि देखो कि हम खुद को कैसे बर्बाद कर सकते हैं। देखिए, हमें हमें दिखा रहा है मैन जो ये हमारा कि हम देखो हम बैठ नहीं सकते, हम हम शांत नहीं बैठ सकते, हम खुद को ही बर्बाद कर रहे हैं। Do Something Brother poem सच में बहुत अच्छी है, आंखें खोल देने वाली पोएम है कि नहीं अब तो हमें जागना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में सोचना है। अगर आपको पोएट के सटायर से थोड़ी बात चुभी है आपके दिल पर जाकर, तो आप ज़रूर सोचिएगा इस बारे में।